हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। अभी मैं अपने अपार्टमेंट की बालकनी में बैठा हूँ, इंडिया से बहुत दूर। और एक कमेंट बहुत आ रहे थे और कई लोगों ने लाइव में भी पूछा Outer Bet के बारे में। तो मैंने हालांकि इस पर एक दो वीडियो बनाए हैं, पर लोगों ने बोला कि भाई वो मिल नहीं रहे हैं या आप दोबारा बना दो। तो मैं दोबारा, मैंने कहा चलो मैं इस पर फिर बात करूँगा। तो मेन बात मैं ये कहना चाह रहा था कि Outer Bet जो होती है ना, वो बहुत इजी लगती है, बहुत लगती है हमें कि इजी है। तो इस चक्कर में लोग उस पर ज़्यादा प्रभावित होते हैं कि Outer Bet के चक्कर में। इधर लाइट कम आ रही ना चेहरे पे, इस तरफ बैठता हूँ। अब दिख रही है ना शक्ल। हम्म तो मैं ये कह रहा था कि Outer Bet जो है ना, वो एक तरह से Casino का या ये जुए का एक विजिटिंग कार्ड है Roulette के अंदर, कि जिसको देख करके लोग इम्प्रेस होकर के आए। Outer Bet में क्या होता है कि बहुत ही आसान लगता है। Outer Bet क्या होती है, one one each into one, मतलब आधा आधा। एक जीरो को आप लेना चाहो लो, नहीं लेना चाहो न मत लो, पर आपके पास Outer Bet में जो ऑप्शन होता है उसमें सबसे आसान ऑप्शन होता है कि आधा आधा, फिफ्टी फिफ्टी, रेड या ब्लैक। छत्तीस में से अट्ठारह अट्ठारह नंबर है दोनों के, अट्ठारह रेड है, अट्ठारह ब्लैक है। और जीरो जीरो को आप बार बार कंसीडर मत करो, क्योंकि जीरो पे चाहे आप एक चिप रख दो, चाहे उसको जैसे मर्जी आप लो या नहीं लो, क्योंकि ये बाई चांस की बात होती है कि जीरो आए, ठीक है। आने वाला हो तो फिर Outer Bet को सेव करके चलना। Odd even fifty fifty, big number small number, भाई वन टू एटीन और नाइनटीन टू थर्टी सिक्स सब बराबर। इसके बाद आती है Outer Bet जो है डजन में। डजन में one to twelve, thirteen to twenty four, फिर ट्वेंटी फाइव टू थर्टी सिक्स, ये तीन डजन हो गए। डजन मतलब दर्जन जो होते हैं, बारह बारह का दर्जन वो हो गया। इसमें profit one inch to one each into two होता है। मतलब अगर आपने Outer Bet में फिफ्टी फिफ्टी पे लगाया हज़ार रुपया और आपकी बेट आ गई तो आपको हज़ार का दो हज़ार मिलेगा, नहीं तो आपका हज़ार जाएगा। ये जो डजन वाली बेट होती है जिसमें बारह नंबर कवर होते हैं, एक तो डजन हो गया, एक कॉलम हो गया। कॉलम मतलब बारह नंबर की लाइन, बारह की लाइन, बारह बारह, जो वो तीन से शुरू होती है इधर छत्तीस पे खत्म होती है, फिर बीच वाली जो होती है दो पे शुरू होती है पैंतीस पर खत्म होती है, और नीचे वाली जो सबसे लाइन होती है वो एक पर शुरू होकर के थर्टी फोर पर खत्म होती है, ठीक है ना। तो ये कॉलम, इनमें भी बारह नंबर ही होते हैं, पर इनमें छः रेड छः ब्लैक नहीं होंगे। जैसे ऊपर वाले कॉलम में सबसे ज़्यादा रेड होंगे, बीच वाले कॉलम में सबसे ज़्यादा ब्लैक होंगे।
तो ये जो बारह वाला जो होता है इसका पेमेंट रेशो क्या होता है, वन इंच इंटू टू, मतलब आपने हज़ार लगाया, आपकी बेट आ गई तो आपको दो हज़ार और मिलेगा प्रॉफिट, मतलब तीन हज़ार हो जाएगा आपका, हज़ार आपका दो हज़ार का मुनाफा। उसमें फिफ्टी फिफ्टी में क्या है, वन इंच इंटू वन, हज़ार आपका हज़ार मुनाफा, नहीं तो आपका हज़ार गया। तो लोग बोलते हैं यार Outer Bet पे बताओ, Outer Bet तो आसानी से जीती जा सकती है, ये हो सकता है वो हो सकता है। देखो अगर आप Outer Bet में जब तक आप जैकपॉट नंबर नहीं बनाओगे तब तक Outer Bet में आप ज़्यादा बड़ा आगे नहीं जा सकते। ये बात मुझे 2018 में गोवा के अंदर एक Casino में एक आदमी ने बताई थी और काफ़ी एक्सपीरियंस था। उसने उसने मेरे को Outer Bet खेलते हुए देखा, क्योंकि मशीन में आप आप झाँक लेते हो ना एक दूसरे की टच स्क्रीन पे, तो उसने कहा आप खेल बहुत बढ़िया रहे हो, पर आप ना इसमें ना, मैं डजन खेल रहा था उस समय, मुझे अच्छी तरह याद है। उसने कहा इसमें से एक बीच में जरूर नंबर लगा के चलो, एक या दो जो भी आपको लगे कि वो आया तो आपका जैकपॉट, नहीं आया तो आपको डजन में तो प्रॉफिट होगा, सिर्फ एक या दो चिपी तो जाएगी जो आपने बीच में लगाई होगी। मतलब आपने मान लो हज़ार रुपये लगाए, तीन हज़ार रुपये आएंगे। अगर पचास की चिप है या सौ की चिप है, अगर आपने बीच में एक चिप लगाई और वो वाला नंबर नहीं आया तो सौ रुपये तो जाएंगे, मतलब आपका हज़ार का तीन हज़ार हो गया, उसमें से सौ रुपये कम कर लेना, दो हज़ार के मुनाफे की जगह उन्नीस सौ होगा, या दो चिप लगाओगे तो अट्ठारह सौ होगा। तो मुझे उसकी बात बहुत सही लगी, वही एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपको करना क्या है इसमें, जब Outer Bet के अंदर जैकपॉट नंबर जरूर बनाना है। अब इसको ध्यान से समझना, जैसे Outer Bet फिफ्टी फिफ्टी वाली है, इसको कंसेप्ट को समझो। जब आपने टोटल Roulette व्हील के अंदर कितने नंबर है, थर्टी सेवन। सिंगापुर वगैरह में और फिलीपींस में अलग बात है कि फिलीपींस में अड़तीस नंबर भी होते हैं, उनतालीस नंबर तक भी होते हैं, चालीस तक भी होते हैं। वो अपने Casino के नाम पे एक दो नंबर ऐड कर देते हैं उसमें, Casino के नाम से। वैसे ही जैसे आपने फिफ्टी फिफ्टी में चुना, तो अब आप सैंतीस नंबर है, थर्टी सेवन नंबर है Roulette के अंदर। आपने बोला कि भी रेड आएगा, तो आपने जब रेड को चुना इसका मतलब ये कि आपने मान लिया कि भाई ब्लैक तो नहीं आने वाला, तो ब्लैक के अठारह नंबर हटा दो। जीरो को आपको लेना है ले लो, नहीं लेना है मत लो। अगर आप रेड ले रहे हो और आपको लगता है जीरो को भी सेव करके चलना है कि एज अपनी तरफ रखना है, तो आप Roulette में जीरो को तीन के साथ स्प्लिट कर सकते हो, रेड होता है। एक के साथ स्प्लिट कर सकते हो, वो भी रेड होता है कि रेड आएगा तो भी मिलेगा, अगर जीरो आया तो भी मिल जाएगा। अगर आप ब्लैक चुनते हो तो आपने अट्ठारह नंबर रेड के अलग कर दिए, जीरो को दो के साथ आप स्प्लिट कर सकते हो या स्ट्रेट अप लगा सकते हो, एक चिप की बात है। इसमें प्रॉफिट रेशियो one H into one होता है, हज़ार का हज़ार ही मिलेगा, दस हज़ार का दस हज़ार ही मिलेगा। अब आती बात इसमें जैकपॉट नंबर कैसे बनाए। जब आपने अट्ठारह नंबर रिजेक्ट कर दिए, पहले आप सोचो आपने गेम में एंटर करने के टाइम पे आपको सैंतीस नंबर में से चुनना है कि कौन सा आएगा सैंतीस नंबर में से। पर अगर आपने चुन लिया रेड या ब्लैक, आपने चुन लिया ऑड या इवन, आपने चुन लिया बड़े नंबर में से छोटे नंबर में से कोई एक आएगा, तो आपने ऑलरेडी अट्ठारह नंबर निकाल दिया, अब आपके पास उन्नीस नंबर है। जीरो को लोगे तो उन्नीस को, जीरो को नहीं लोगे तो अट्ठारह। अब मुझे आप ये बताओ, सैंतीस में से एक नंबर को निकालना ज़्यादा आसान है या अट्ठारह नंबर में से एक नंबर को निकालना ज़्यादा आसान होगा, प्रिडिक्ट करना कि कौन सा आएगा। ठीक है, सेम चीज़ डजन के ऊपर अप्लाई कर लो, डजन थोड़ा और ईजी हो जाता है जैकपॉट के मामले में। डजन जो बारह नंबर, क्योंकि आपने मान लो आपको लगा कि यार ऊपर वाला कॉलम आ सकता है, रेड का फ्लो चल रहा है, ऊपर वाला कॉलम आएगा। ऐसा जरूरी नहीं कि रेड ज़्यादा है ऊपर तो हमेशा रेड का फ्लो पे ऊपर वाला कॉलम ही आएगा। कई बार रेड का फ्लो चल रहा होता है, कलर फ्लो, और नंबर आएगा पाँच, सत, पाँच आएगा, तेईस आएगा, बत्तीस आएगा, चौदह आएगा, ऐसा भी होता है। तो ये धोखे में मत रहना, पर ज़्यादातर चांस होते हैं कि भी रेड है तो ऊपर का कॉलम आ सकता है, ब्लैक है तो बीच वाला आ सकता है, क्योंकि ज़्यादा नंबर है उसमें। अब मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि उधर आपने अट्ठारह में से चुनना है। अब आप कह रहे हो कि अट्ठारह तो आपने चुन ली है, गेम आपने अपनी लगा ली, बैट नहीं आई तो सब कुछ गया, आई तो आपने अट्ठारह नंबर। अब अट्ठारह नंबर में मान लो आपने कोई एक चिप लगा दी स्ट्रेटअप, आपको लगा कि यार ये जो है ब्लैक में आएगा और ब्लैक में मुझे लगता है कि सत्रह आ सकता है या सत्रह बीस आ सकता है, ऑफलिंस चल रहा है, ब्लैक कलर चल रहा है, तो सत्रह बीस पे आपने एक चिप स्प्लिट लगा दी। ये डजन में है क्योंकि अगर आप उसमें या ब्लैक में है, क्योंकि अगर आप उसमें जाओगे बड़े छोटे नंबर में तो बीस आ जाएगा बड़े नंबर में, सत्रह आ जाएगा छोटे नंबर में। तो अगर आप कलर में जा रहे हो या डजन प्ले कर रहे हो और आपको लगता है ऑफलिंस आ सकता है, ब्लैक कलर का फ्लो चल रहा है, तो आप सत्रह बीस को स्प्लिट कर सकते हो। या आप तेरह बाईस, आपको लगता है नीचे वाला कॉलम आएगा और बीच का डजन आएगा, तो आप तेरह या बाईस पर एक चिप लगा दी आपने, एक या दो चिप लगा दी। अब आपको, आपको करना क्या है, अगर आप बीच का डजन चुन रहे हो, आपको लगता है बीच वाला डजन आएगा, तो आपके पास सिर्फ बारह नंबर है, बारह नंबर में से आपको एक दो नंबर पे चिप लगा दो, एक या दो, वो आपका हाईएस्ट पे आउट वाला नंबर हो जाएगा। मान लेते हैं कि डजन तो आया पर वो नंबर नहीं आया, तो भाई डजन नहीं आया पर वो नंबर, वो नंबर डजन आया पर वो नंबर नहीं आया, तो इसमें आपका नुकसान क्या हुआ, आपकी एक चिप ही तो कम हुई, एक ही चिप तो कम हुई। ऐसे ही अगर आप अट्ठारह नंबर चुन रहे हो और आपने उसमें बीच में कोई एक चिप लगा दी, कॉर्नर पे ही लगा दी, कॉर्नर पे आपने चार नंबर कवर कर लिए, मान लो आपने कॉर्नर लगा दिया जो आठ सात वाला है, चार पाँच आठ सात, ये वाले कॉर्नर पे एक चिप लगा दी, आपको लगता है कि यार छोटा नंबर आएगा, आपने अट्ठारह नंबर सिलेक्ट कर रखा है। अब अगर अट्ठारह नंबर फर्स्ट वाले स्मॉल नंबर आते हैं तो, तो आपको प्रॉफिट मिलेगा ही वन एच इंटू वन। अगर इन चार में से आ जाता है जो आपने प्रेडिक्ट किया, तो आपको इसके अलग से नौ चिप मिल जाएगी। नहीं आई तो आपको जो मान लो आपने दस चिप लगाई है, दस की बीस हो रही है, उसमें से बीस की ना होकर के उन्नीस हो जाएगी। जैकपॉट नंबर जब तक नहीं बनाओगे आपको बूस्ट नहीं मिलेगा, एकदम जंप करके आपका जो प्रॉफिट है वो ऊपर नहीं बढ़ेगा। और ये बूस्टिंग बहुत जरूरी होती है, इससे आप मोटिवेट रहते हो, आप टिके रहते हो। मान लो अगर आपका एक नंबर भी हिट कर गया बीच में से जिसमें आपने जैकपॉट बनाया, मैं इसको जैकपॉट बोल रहा हूँ, लेकिन जैकपॉट तो बहुत बड़ा पे आउट वाला होता है, पर इस तरीके से खेलने में ये जैकपॉट हो गया। जैकपॉट का मतलब है हाईएस्ट पे आउट। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपको कई गेम जो आपने लूज करी है उसका पैसा आ जाएगा, या आपको अगली कई गेम टिके रहने का पैसा आ जाएगा। और मान लो अगर आप प्रॉफिट में चल रहे हो और आपका वो नंबर हिट हो गया, तो भैया अपना बोरिया बिस्तरा बांधो, अपना विड्रॉल करो और जाओ।
Outer Bet कभी भी बहुत ज़्यादा प्ले मत करना, क्योंकि Outer Bet में प्रॉफिट ज़्यादा नहीं होते हैं। वन एच इंटू वन या one H into two, jackpot तो हमने बना लिए, आया आया नहीं आया नहीं आया। इसमें आपका बेट का अमाउंट थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए और उम्मीद ये होनी चाहिए कि दो से तीन बेट मेरी हिट कर जाए और मैं अपना बंद करके जाऊँ। अगर आपने बेट का अमाउंट छोटा रखा, टारगेट आपका बड़ा है, तो आपको ज़्यादा बेट जीतना पड़ेगा, ज़्यादा बेट जीतनी पड़ेगी। ज़्यादा बेट जीतने की चांस यहाँ पे कम होंगे, क्योंकि Outer Bet है ना, उसमें कुछ कम बेट ही आएंगी। तो अगर प्रॉफिट ज़्यादा है, मतलब टारगेट ज़्यादा है और आप आउटर प्ले कर रहे हो, तो आपको बहुत ज़्यादा बेट बेट विन करनी पड़ेगी। हाँ, ये ये जैकपॉट वाला जो बीच में नंबर है कि आपने बीच में से कोई चार नंबर छः नंबर ही सिलेक्ट कर लिए, आप आपको लगता है आपकी एक चिप है, आप रिस्क नहीं लेना चाहते, क्योंकि ऐसे लोग सेफ लोग ही खेलते हैं। ये जो Outer Bet है जो बड़ा सेफ लैक, देखो जुए में सिंपल सी बात है, high risk high gain, low risk low gain, simple सी बात है जुए का नियम। तो अगर जो सेफ खेलना चाहते हैं वो लोग Outer Bet खेलते हैं, उसमें भी अगर वो लोग जैकपॉट में भी सेफ खेलना चाहते हैं तो भैया छह नंबर सिलेक्ट कर लो आप। आपको लगता है कि भाई ये बीच वाला डजन आएगा बारह नंबर, बारह नंबर में से छह नंबर पर आप दोबारा से एक लगा दो चिप कि नीचे ये, ये आ गया तो डजन का भी आएगा, छह नंबर का जो डबल लाइन है उसका भी पे आउट आएगा। जब तक आप अपने कुछ नंबर हाईएस्ट पे आउट वाले नहीं रखोगे, आप विड्रॉल बड़ा विड्रॉल करके गेम बंद नहीं कर पाओगे। यहाँ पर बड़ा विड्रॉल से मतलब ये है कि जो भी आपका टारगेट है वहां तक पहुंचाना, और पैसा उतना ही डालो जितना जीरो कर सकते हो। जीरो हो जाए कोई बात नहीं, चैन से सोऊंगा, दो दिन बाद फिर देख लूंगा। बड़ी रकम डालकर छोटी रकम मत बनाना। मुझे कई लोग बोलते हैं सर अगर हम ज़्यादा पैसे ले करके और ध्यान से खेलें और कंसंट्रेट करें और आउटर खेलें तो तो हम रोज़ का इतना बना सकते हैं ना। हलवा है क्या? गुरुद्वारे का प्रसाद है जो रोज़ जाके मिल जाएगा आपको? ऐसे नहीं होता। समझदार हो, ध्यान से देखो, समझो, पैसा आपका है, किसी का कुछ नहीं जाने वाला। लोग बरगलाएंगे, बहकाएंगे आपको, बाकी आपकी मर्जी। Okay, good bye, thank you.